तो बहुत दिन से YouTube में बहुत सा कम वीडियो आ रहा है, इसका कारण है हमने जो नया ऑनलाइन क्लास स्टार्ट किए हैं इसके चलते। आज दोस्तों मैं आप लोगों को Federal कंपनी का जो डबल गार्डर का क्रेन है 50 बाय 15 टन का, इसका प्रोटेक्टिव पैनल का वायरिंग के बारे में बताऊंगा। और 2023 से पहले जितना सारा Federal कंपनी का क्रेन है उसका वायरिंग दूसरा टाइप का था, और 2023 में जब आप Federal कंपनी का 50 बाय 15 टन का क्रेन में काम कीजिएगा, आज जिस तरह से दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों मेरा जो अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और प्रैक्टिकल तरीका से ही आप लोगों को समझाऊंगा। तो जो आपका आर, वाई और बी सप्लाई है ये कहाँ से आ रहा है? ये डीएसएल बसबार से आ रहा है। किस में आ रहा है ना, एमसीसीबी में आ रहा है। एमसीसीबी में दो गो प्रोटेक्शन मिल जाता है, एक होता है आपका ओवरलोड, दूसरा होता है शॉर्ट सर्किट। मतलब ये जो एमसीबी का इनपुट में आर, वाई और बी सप्लाई आया, जब हम एमसीसीबी को ऑन करेंगे तो ये आर, वाई और बी ये जो तीनों पोल है ये एनसी बनेगा और फेज सप्लाई हमारा आगे आएगा। कोई कारण से आर और वाई या वाई और बी में कुछ शॉर्ट सर्किट होगा तो आपका एमसीसीबी ट्रिप होगा। और ये एमसीसीबी 400 एम्पियर का है, 400 एम्पियर से ज़्यादा लेने लगेगा तब आपका ओवरलोड में ट्रिप होगा। तो जब हम एमसीसीबी को ऑन करेंगे तो हमारा फेज सप्लाई आगे आएगा। आर, वाई और बी किस में आ रहा है? एमसीबी वन में। जब हम एमसीबी वन को ऑन करेंगे तो आर, वाई और बी जो है यह आपका एनसी बनेगा। और आर, वाई और बी के लिए जो तीन गो इंडिकेशन लैम्प है ये तीनों लाइट आपका जलेगा, क्योंकि इसका दूसरा जो पॉइंट है इसमें आपका अर्थ का कनेक्शन दिया हुआ है। अभी जब एमसीबी वन को ऑन करेंगे तीनों इंडिकेशन लैम्प जला, इससे क्या कन्फर्म होता है कि जो electric overhead crane है डबल गडर का 50 बाय 15 टन का क्रेन में पावर है या नहीं है, यही तीनों इंडिकेशन लैम्प देख के हम लोग समझते हैं। तो इसके बाद इसका जो इनपुट है यहाँ से आपका प्रोटेक्टिव पैनल में दो गो वायर टैप होता है, मतलब दोनों वायर को आपको जोड़ना पड़ता है। और जोड़ के कहाँ से आता है, सात नंबर और आठ नंबर कनेक्टर में। जो जो नंबर मैं इस जगह में लिख के रखा हूँ, जब आप प्रैक्टिकल में जाके 2023 में 50 बाय 15 टन का Federal Crane में मिला के देखिएगा तो सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। ये किस में आ रहा है ना, एम सी बी टू का इनपुट में। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारा क्या होगा, यहाँ पे एनसी बनेगा और फेज सप्लाई हमारा आगे जाएगा। यहाँ पे आपका दोनों फेज के साथ दो गो वायर लगा हुआ है। अभी ये जो आपका एमसीबी है इस पे भी आपका दो गो प्रोटेक्शन मिल जाता है, एक होता है आपका ओवरलोड, दूसरा होता है शॉर्ट सर्किट। और जो आपका एमसीसीबी का काम के बारे में बताया हूँ वही सेम टू सेम काम करता है। जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे यहाँ पे एनसी बनेगा और दोनों जो फेज है आर आर वाई ये आएगा किसमें, पंद्रह नंबर सोलह नंबर कनेक्टर में, और कनेक्टर से आउट होके किस में आएगा, एक 2.5 केवीए का ट्रांसफार्मर लगा है। इस ट्रांसफार्मर को हम लोग क्या बोलते हैं, लाइटिंग के लिए यूज है और लाइटिंग ट्रांसफार्मर बोलते हैं। तो ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में कितना सप्लाई दे रहे हैं, 415 वोल्ट, क्योंकि यहाँ पे आपका दो गो फेज है। और ये कौन सा ट्रांसफार्मर है, ये आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, क्योंकि 415 वोल्ट इनपुट में दे रहे हैं और इसका इसका सेकेंडरी साइड से कितना वोल्टेज आउट हो रहा है, 230 वोल्ट। अभी किस में आ रहा है, 20 नंबर और 21 नंबर कनेक्टर में। और ज़्यादातर क्या होता है दोस्तों, प्रैक्टिकल में हम लोग इनपुट और आउटपुट में दोनों में एमसीबी लगा के रखते हैं। क्या अगर कोई कारण से ओवरलोड हुआ या शॉर्ट सर्किट हुआ तो हमारा ट्रिप हो जाए। अभी जो सेकेंडरी साइड से आपका 230 वोल्ट आउट हुआ, एक आपका न्यूट्रल है, एक आपका फेज है। जो आपका न्यूट्रल का कनेक्टर का नंबर है ये है आपका 20 नंबर और 21 नंबर है फेज। जब हम एम सी बी फोर को ऑन करेंगे यहाँ पे आपका एन सी बनेगा और ये जो न्यूट्रल सप्लाई है, जो आपका एग्जॉस्ट फैन है, इसके बाद केबिन फैन है और केबिन लाइट है, और क्रेन में जो चार गो एलईडी लाइट लगा हुआ रहता है और सायरन है और आपका सॉकेट है, सब में आपका न्यूट्रल जाएगा। अभी फेज सप्लाई किस तरह से काम करेगा ना, जब एम सी बी फोर को ऑन करेंगे यहाँ पे आपका एन सी बनेगा, क्योंकि एम सी बी जब आपका बंद रहता है तब आपका एन ओ रहता है। जैसे ही ऑन करेंगे एन सी बना और तेईस नंबर कनेक्टर में आया। यहाँ से आने के बाद जो आपका ड्राइवर का केबिन है या प्रोटेक्टिव पैनल अगर क्रेन के ऊपर में बैठाया है तो सेम टू सेम आपको एमसीबी नंबर भी देखने के लिए मिलेगा। इस जगह में छः नंबर से लेकर तेरह नंबर एमसीबी तक है, लेकिन काम किस तरह से करेगा वो एक गो एमसीबी का अच्छा से समझ लीजिएगा तो सारा एमसीबी का काम के बारे में आपको नॉलेज हो जाएगा। अभी अगर छः नंबर एमसीबी को ऑन करेंगे तो हमारा किसमें आएगा, 24 नंबर कनेक्टर में आएगा। और जो आपका ड्राइवर का केबिन में एग्जॉस्ट फैन है, एग्जॉस्ट फैन चलने लगेगा, क्योंकि यहाँ से आपका फेज सप्लाई मिल रहा है। और पहले मैं आप लोगों को न्यूट्रल के बारे में बताया हूँ। सात नंबर एमसीबी जब ऑन करेंगे तो जो आपका ड्राइवर का केबिन में केबिन फैन है, केबिन फैन चलने लगेगा। अभी इस जगह में कुछ भी लिखा नहीं हो, किस लिए कि ये जो आपका एग्जॉस्ट फैन है ये आपका फिक्स रहता है कि एक साठ वाट का हमको लगाना है, और ड्राइवर का केबिन में कितना वाट का फैन लगाना है वो प्रैक्टिकल में क्या होता है, जो गर्मी का मौसम रहता है उस हिसाब से फैन चेंज होता रहता है। और जब ड्राइवर को ज़्यादा गर्मी लगने लगता है तब आपका फैन थोड़ा बड़ा लगा देना पड़ता है, और ठंडी में क्या होता है कि छोटा फैन लगा देना पड़ता है। अभी जब हम आठ नंबर एमसीबी को ऑन करेंगे तो ड्राइवर का केबिन में जो आपका एक एलईडी लाइट है नौ वाट का, और नौ वाट का लाइट जलेगा। इसके बाद आ जाता है B L one, B L two, B L three, B L four. ये जो डबल गडर का क्रेन है, चारों कोना में चार गो आपका लाइट लगा हुआ रहता है कि ड्राइवर को अच्छा से दिखाई दे और सेफ्टी के साथ काम करे और कभी भी कोई एक्सीडेंट ना हो, इसके चलते। इसके बाद जब तेरह नंबर एमसीबी को ऑन करेंगे तो इकतीस नंबर कनेक्टर में आएगा। तेरह नंबर एमसीबी को ऑन किए, यहाँ पे आपका एनसी बना, फेज सप्लाई हमारा आया इकतीस नंबर में। एफ एस, एफ एस का मतलब होता है फुट स्विच। ड्राइवर जहाँ पे बैठता है वो पैर से दबाता है, जब आपका पैर से दबाएगा तो सायरन बजने लगेगा, जिसको हम लोग हुटर भी बोलते हैं। और इसके बाद आ जाता है आपका सॉकेट। एक आपको फेडरल कंपनी का पचास बाय पंद्रह टन में सॉकेट भी लगा हुआ रहता है। ड्राइवर को अगर कोई मोबाइल वगैरह चार्ज करना है या हम लोग जो प्रैक्टिकल में जाके प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते हैं, कोई ब्लूअर वगैरह का कनेक्शन करना है तो ड्राइवर का केबिन से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे जितना सारा चीज़ दोस्तों मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप बताया हूँ, वीडियो को अगर अच्छा से देखिएगा तो आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी यहाँ से जो आपका आर, वाई और बी सप्लाई है ये किस में जा रहा है, एल सी। एल सी का मतलब होता है लाइन कॉन्टेक्टर, और जो आपका प्रोटेक्टिव पैनल में लाइन कॉन्टेक्टर लगा हुआ है ये आपका कितना एम्पियर का है, तीन सौ पचास एम्पियर का। अभी ये जो लाइन कॉन्टेक्टर है इसके साथ क्या-क्या इंटरलॉक दिया हुआ रहता है, किस तरह से लाइन कॉन्टेक्टर काम करता है, ये भी आपको अच्छा से समझना पड़ेगा। तब क्या होगा, आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा। प्रैक्टिकल में जब आप काम कीजिएगा सेम टू सेम यही डायग्राम को अगर अच्छा से याद करके रख लीजिएगा तो कभी भी आपको काम करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। अभी जो आपका आर वाई और बी सप्लाई है प्रोडक्टिव पैनल में, यहाँ पे जो आपका दो गो फेज है, बी फेज और वाई फेज, यहाँ से दो गो वायर आपका जोड़ा, जोड़ के लेके आया, किसमें लेके आया, कनेक्टर में लेके आया। कनेक्टर का नंबर कितना है, तेरह नंबर, चौदह नंबर। अभी किसमें आया, एम सी बी थ्री में। एम सी बी थ्री जो है वो कितना एम्पियर का है ना, ये सोलह एम्पियर का है। सोलह एम्पियर से ज़्यादा होगा तो एम सी बी आपका ट्रिप हो जाएगा। कोई कारण से दोनों फेज में अगर शॉर्ट सर्किट होगा तब भी आपका एम सी बी ट्रिप हो जाएगा। जब हम एम सी बी को ऑन करेंगे, यहाँ पे आपका एन सी बनेगा और किस में आएगा, सत्रह नंबर और अठारह नंबर कनेक्टर में। और एक जो आपका ट्रांसफार्मर लगा हुआ है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में चार सौ पंद्रह वोल्ट आएगा, क्योंकि इस जगह में दो गो आपका फेज है। और ये जो ट्रांसफार्मर है ये है आपका टू पॉइंट जीरो के वी ए का। अभी इसका जो सेकेंडरी साइड है, सेकेंडरी साइड से आपका कितना वोल्टेज आउट होगा, एक सौ दस वोल्ट। अभी एक सौ दस वोल्ट जब आपका आउट हो रहा है, इसी को देख के ही हम लोग समझते हैं कि स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। प्राइमरी में चार सौ पंद्रह वोल्ट दे रहे हैं, सेकेंडरी से आपका एक सौ दस वोल्ट आउट हो रहा है। किसमें आएगा, थर्टी थ्री नंबर और थर्टी फोर नंबर। और जो आपका एम सी बी फाइव है, एम सी बी फाइव का इनपुट में जब हम M C B five M C B को ऑन करेंगे तो हमारा एक जो आपका न्यूट्रल है पैंतीस नंबर, ये आपका सीधा किस में जाएगा, जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा इसका जो इंडिकेशन लैम्प है इसका एक्स टू का टर्मिनल में, और जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका ए टू का पॉइंट में। तो इसी तरह से दोस्तों न्यूट्रल का कनेक्शन दिया हुआ रहता है। मैं जिस तरह से बता रहा हूँ सेम टू सेम देखिएगा, मैच हो जाएगा। अभी ये जो एम सी बी फाइव है ये कितना एम्पियर का है ना, ये भी आपका सोलह एम्पियर का है। तो जब हम एम सी बी को ऑन किए, यहाँ पे एन सी बना, फेज सप्लाई हमारा छत्तीस नंबर कनेक्टर में आया। छत्तीस नंबर में कनेक्टर में आने के बाद ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका इंडिकेशन लैम्प जो है के क्रेन में जब आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होता है तो ड्राइवर का केबिन में एक क्रेन में जो प्रोटेक्टिव पैनल है इसमें जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये ऑन हुआ है या नहीं हुआ है, इसको देखने के लिए एक इंडिकेशन लैम्प लगा हुआ रहता है। उसी लैम्प को देख के ड्राइवर समझ जाता है कि क्रेन हमारा ऑन हुआ है या नहीं हुआ है, या लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन हुआ है या नहीं हुआ है। अभी ये जो इंडिकेशन लैम्प है ये किस तरह से काम करेगा। यहाँ से आपका जो फेज सप्लाई आ रहा है किसमें आ रहा है ना, जो ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका एनओ में, एनओ में जो आपको वायर नंबर मिलेगा वो मिलेगा तेरह नंबर, और यहाँ से आपका चौदह नंबर आउट होगा। आउट होने के बाद किस में जाएगा, जो आपका इंडिकेशन लैम्प है इसका एक्स वन का टर्मिनल में। मतलब जब तक ये लाइन कॉन्टैक्ट आपका बंद रहेगा तब तक ये लाइट किसी भी हाल में आपका नहीं जलेगा। जैसे ही आपका लाइन कॉन्टैक्टर ऑन होगा ये एनओ पॉइंट एनसी बनेगा और इंडिकेशन लैम्प आपका जलेगा, क्योंकि नीचे से आपका न्यूट्रल सप्लाई दिया हुआ है। अभी इसका इंटरलॉक किस तरह से काम करेगा, छत्तीस नंबर से फेज सप्लाई आउट हुआ, आउट होने के बाद किस में आया, पी एल। पी एल मतलब होता है आपका पैनल में एगो चाबी का जैसा लॉक दिया हुआ रहता है। अगर लॉक कर दीजिएगा तो किसी भी हाल में आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होगा, और लॉक को जब खोलिएगा तभी आपका ऑन होगा। तो जब आपका लॉक किया हुआ रहता है तब आपका एनओ रहता है, जब आप लॉक खोल दीजिएगा तो आपका एनसी बनेगा। जब यहाँ पे एनसी बनेगा फेज सप्लाई हमारा आएगा सैंतीस नंबर का कनेक्टर में, और यहाँ से जो आउट होगा आएगा आपका P B one. P B one का मतलब होता है पुश बटन। पुश बटन में किस में आएगा, एनसी में इन होगा और यहाँ से आउट होगा। ये कौन सा पुश बटन है कि जो आपका ड्राइवर का केबिन में जो ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसको बंद करने के लिए ऑफ वाला पुश बटन है। इसमें इन हुआ, यहाँ से आउट हुआ। आउट होने के बाद किसमें आया, थर्टी नाइन नंबर कनेक्टर में। कनेक्टर से आउट हुआ। आउट होने के बाद जो आपका पी बी टू मतलब पुश बटन जो लगा हुआ है ऑन वाला ड्राइवर का केबिन में, तब ये जो पुश बटन है इसको हम दबाएंगे तभी आपका ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा। तो ड्राइवर का केबिन में क्या क्या मिला, एक आपका इंडिकेशन लैम्प और दूसरा हो गया आपका ये जो ऑफ वाला पुश बटन है ये, और एक ऑन वाला पुश बटन। कोई कोई क्रेन में आपका क्या होता है, जो आपका पैनल लॉक वाला की है वो आपका ड्राइवर का केबिन पे भी रहता है और जो आपका प्रोटेक्टिव पैनल है उस पे भी रहता है। जो आपका पुराना पुराना क्रेन था और दो हज़ार तेईस में जो क्रेन है इसमें आपको एक पैनल लॉक ही मिलेगा और ये रहता है आपका ड्राइवर का केबिन में। अभी थर्टी नाइन नंबर से फेज सप्लाई आउट हुआ, आउट होने के बाद आपका ऑन वाला पुश बटन में आया। जब हम ऑन वाला पुश बटन को दबाएंगे यहाँ पे आपका एनसी बनेगा और फेज सप्लाई हमारा आगे आएगा चालीस नंबर कनेक्टर में। अभी चालीस नंबर कनेक्टर से जब आउट होगा तो फास्ट जो आपका मास्टर कंट्रोल है, किसका है ना, मेन होस्ट का है। एम एच का मतलब होता है मेन होस्ट, और इसके बाद क्या है, ए एच, ए एच मतलब होता है एक्जुलरी होस्ट, और सी टी, सी टी मतलब होता है क्रॉस ट्रेवल, और एल टी मतलब होता है लॉन्ग ट्रेवल। तो जो आपका चार गो पचास बाई पंद्रह टन में मास्टर कंट्रोलर लगा हुआ है, इसी को आपको सीरीज कनेक्शन करना है। तो 40 नंबर कनेक्टर से इन हुआ, जो आपका मास्टर कंट्रोल जब आपका बीचों बीच करता है, जो किट आपका एनसी बना हुआ रहता है उसी में आपका कनेक्शन होता है। और जब ये इंटरलॉक दिया जाता है, ये सेफ्टी पर्पस के लिए दिया हुआ रहता है। वो किस तरह से काम करता है वो भी मैं आपको समझाऊंगा। अभी एक तरफ से इन हुआ, फिर यहाँ से आउट हुआ। आउट होने के बाद 41 नंबर कनेक्टर में आया, फिर आपका एक्जुलरी होस्ट का जो मास्टर कंट्रोलर है इसका एनसी किट में इन हुआ, यहाँ से आउट हुआ। 42 नंबर कनेक्टर, फिर जो आपका क्रॉस ट्रेवल मतलब जो सिटी का मास्टर कंट्रोलर है, 3 नंबर इसको हम बोल रहे हैं, यहाँ से इन होगा, फिर यहाँ से आउट होगा। फिर जो आपका मास्टर कंट्रोलर 4 नंबर है एलटी का, तो एलटी वाला मास्टर कंट्रोलर का जो किट है इसमें इन होगा और यहाँ से आउट होगा। और फेज सप्लाई हमारा किस में आएगा, सीधा आपका ए वन का जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका पॉइंट में आएगा। अभी जब तक हम ये पुश बटन को दबा के रखेंगे तो टोटल आपका एनसी बना हुआ है, इसीलिए ए वन तक आपका फेज सप्लाई पहुंचेगा। और जब हम इसको छोड़ देंगे तुरंत आपका क्या होगा, लाइन कॉन्ट्रैक्टर बंद हो जाएगा। इसको हम लोग कौन सा कनेक्शन बोलते हैं, इसको हम लोग इंचिंग कनेक्शन बोलते हैं। तो जब तक ये पुश बटन को दबा के रखे हैं तब तक आपका ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन हुआ। इसके लिए क्या जरूरी है, एक होल्डिंग सप्लाई देना जरूरी है, क्योंकि जो आपका main hoist, auxiliary hoist, cross travel, long travel, ये जो आपका मास्टर कंट्रोलर है ये कंटिन्यू आपका 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर में चलता रहेगा। उस टाइम ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका किसी भी हाल में बंद नहीं होना चाहिए। तो होल्डिंग सप्लाई किस तरह से देते हैं, जो आपका ये ऑन वाला पुश बटन है इसका इनपुट से यहाँ से एक फेज सप्लाई लिए और लेने के बाद जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर का एनओ पॉइंट है, मतलब ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका एनओ लेना है और इसी से आपका होल्डिंग सप्लाई देना है। तो ये 44 नंबर में आपका आया। जब आप एनओ पॉइंट में चेक करिएगा तो सेम टू सेम आपका वायर नंबर देखने के लिए मिलेगा। और ये जो आपका 43 नंबर है यहाँ से आपका कनेक्ट हुआ, किस में गया, जो ये ए वन का पॉइंट है। तो जब हम ये पुश बटन को दबाएंगे तो ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा और ये जो आपका एनओ पॉइंट है लाइन कॉन्ट्रैक्टर का, ये एनसी बनेगा और कंटिन्यू सप्लाई आपका ए वन में आता रहेगा। और किसी भी हाल में आप जब तक हम ये ऑफ वाला पुश बटन नहीं दबाएंगे किसी भी हाल में आपका बंद नहीं होगा लाइन कॉन्ट्रैक्टर। अभी यहाँ से जो आपका न्यूट्रल सप्लाई है एक आउट हो रहा है 35 नंबर, और जो फेज सप्लाई है यहाँ से आउट हो रहा है 45 नंबर। और जब लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा तो ये जो आपका बी वाई और आर है ये एन सी बनेगा और ए बी सी आपका जो तीन गो फेज है आउट होगा। अभी इसका जब हम मेन होस्ट का पैनल का डायग्राम पढ़ के समझाएंगे तो इसका बाद वाला पार्ट हम समझाएंगे, क्योंकि बहुत सा फ्रेंड का ये डाउट रहता है कि एक ही वीडियो में पूरा क्रेन का डायग्राम पढ़ के समझा दीजिए, ये कभी भी संभव नहीं है। एक अगर आपका प्रोडक्टिव पैनल का डायग्राम इतना बड़ा है तो एक साथ में आपका पूरा क्रेन का जो वायरिंग है वो पढ़ के समझाना मुश्किल है। अभी आपको सिर्फ एक चीज़ नोट करके रखना है कि यहाँ से ए बी सी हमारा R Y B supply out हुआ और जो आपका कंट्रोल का फेज सप्लाई है 45 नंबर आउट हुआ और जो न्यूट्रल है ये 35 नंबर आउट हुआ। क्योंकि अगला जो वीडियो में मैं आप लोगों को समझाऊंगा यहीं से आपका स्टार्ट करूंगा, इसका आउटपुट कहां तक जा रहा है और किस तरह से काम कर रहा है। अभी इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके अंदर में कुछ डाउट है तो हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा।
फेसबुक, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इलेक्ट्रिकल का ग्रुप जितना सारा है सबका लिंक यूट्यूब चैनल का अबाउट में आपको मिल जाएगा। और फिर भी अगर कुछ डाउट है तो आप मेरा व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं हर रोज। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।